नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप सबका स्वागत एक बार फिर से न्यूजरूम पोस्ट में बिग बॉस सत्रा का खेल अपने पूरे शबाब पर है घर में इन दिनों एक से बरकरे खंगा में देखने को मिल रहे हैं शो के बुधवार के एपिसोड में भी खूप सारा ड्रामा देखने को मिला जहां आईशा खान ने मुनवर फारुकी पर एक के बाद एक संगीन आरोप लगाए दरसल मुनवर ने आईशा को नॉमिनेट किया और कहा कि आईशा इस शो में सिर्फ नेम फेम के लिए आई है ये सुनते ही आईशा खान आग बबूला हो गई और मुनवर पर एक के बाद एक संगीन आरोपों की बरसात कर दी आईशा ने इस एपिसोड में मुनवर के खिलाफ कई चौकाने वाले खुलासे किये तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में विस्तार से आईशा खान ने शो में दावा किया कि मुनवर ने अपनी एक्स वाइफ को भी धोखा दिया था जी हाँ आईशा ने दावा किया कि जब कॉमेडियन नाजिला के साथ इनवाल थे उस वक्त वो शादी शुदा थे आईशा ने बताया कि मुनवर जब नाजिला और आईशा के साथ एक साथ टू टाइमिंग यानि डबल डेटिंग कर रहे थे तब उन्होंने एक फेमस इन्फ्लूएंसर को मैरिज प्रपोजल भी भेजा था आईशा ने आरोप लगाते हुए ये भी कहा कि वो उस लड़की के साथ चंडी गट भी गए थे और उनकी एक्स गर्फेंड को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था आईशा ने कहा आपके पास एक्स गर्फेंड थी जिसे आपने स्टैंड बाई पर रखा उस वक्त एक्स वाईब भी थी और फिर आपने एक इन्फ्लूएंसर को रिष्टा भी भेज दिया अंकीता ईशा और अभिशेक के साथ बात करते वे आईशा ने कहा जब मुनवर ने उस लड़की को रिष्टा भेजा था तो उस वक्त वो नाजिला को डेट कर रहे थे फिर अंकीता ने पूछा कि क्या आप और नाजिला और वो लगी उस वक्त एक साथ मुनवर की जिंदगी में थी तो आईशा ने इसका जवाब हां में दिया बता दे कि आईशा के इन आरोपों के बाद मुनवर ने अगले ही दिन आईशा से जाकर बात की और सभी घड़वालों के सामने माफी भी मांगी इस दोरान कोमेडियन रोने भी लग गए जिसके बाद नाजिला के बारे में बात करते वे मुनवर ने कहा कि नाजिला ने उन पर धोखादरी का आरोप लगाया था और उनके बच्चे को अपनाने से इंकार कर दिया था घर के अंदर हुए इस ड्रामे के बाद मुनवर की एक्स गर्लफेंड नाजिला ने एक क्रिप्टिक पोस्ट शेयर किया अपने इंस्टाग्राम पर जिसमें लिखा था कि ये शर्म की बात है कि लोग अपने बचाओ के लिए जूट बोलते हैं बता दे कि इन तमाम बिवादों के बीच फैंस भी नाजिला और आईशा खान को सपोर्ट करते नजर आ रहे हैं जबकि मुनवर के फैंस उनके साथ खरे हैं आज के इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद आया है तो लाइक करे शेयर करे कमेंट करे इसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे धन्यवाद